नमस्कार, स्वागत है आपका, आपके साथ मैं दीपेश बरगले। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव का दो साल से भी कम का वक्त बचा है। प्रदेश की दोनों प्रमुख पार्टियां मतदाताओं को साधने में जुटी हुई है। बीजेपी जहां संगठन और सरकार के स्तर पर तेजी से अपने पैर पसार रही है, वहीं कांग्रेस रेस में पीछे नजर आती है। एक फरवरी से घर चलो घर घर चलो अभियान का आगाज हो चुका है, लेकिन अभियान के बारह दिन बीत जाने के बाद भी पार्टी कार्यकर्ताओं में दूरी नजर आ रही है। प्रदेश के दिग्गज कांग्रेसी नेताओं में कोई जोश दिखाई नहीं दे रहा है। ऐसे में सवाल है कि मिशन दो हज़ार तेईस की रेस में क्या बीजेपी आगे निकल रही है? बीजेपी को सरकार में होने का क्या फायदा मिल रहा है? गुटबाजी के कारण मिशन दो हज़ार तेईस में कहीं कांग्रेस पिछड़ तो नहीं गई? घर घर चलो अभियान से कांग्रेस के दिग्गज नेताओं की आखिर दूरी का कारण क्या हो सकता है? ऐसे बहुतेरे सवाल हैं जिनके जवाब तलाशेंगे। पहले ये रिपोर्ट देखिए।
मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव साल दो हज़ार तेईस के अंत में होने हैं, लेकिन प्रदेश की दोनों प्रमुख पार्टी बीजेपी और कांग्रेस अभी से मिशन दो हज़ार तेईस में जुट गई है। बीजेपी मिशन दो हज़ार तेईस की तैयारी के दूसरे चरण में पहुंच गई है। संगठन स्तर पर बीजेपी पार्टी को मजबूती दे रही है। बीस जनवरी से बीजेपी ने बूथ विस्तारक योजना की शुरुआत की है। बूथ विस्तारक योजना के तहत पैंसठ हजार बूथों तक बीजेपी पहुंची। दूसरे चरण में समर्पण निधि अभियान की शुरुआत की है। समर्पण निधि अभियान के तहत एक पंथ दो काज करने की कोशिश है। एक तरफ पार्टी के लिए पैसों की कमी को पूरा करना, दूसरी तरफ पार्टी के लिए समर्पित कार्यकर्ता तैयार करना।
ऐसे पन्ना प्रमुख बने। पूरी भारतीय जनता पार्टी इस बार तकनीक के युग में भी डिजिटल के साथ प्रत्येक बूथ को जीवित बूथ, जिसको हम कहते हैं लाइव संपर्क हमारा बना रहे, इस दिशा में अभियान है और इसमें बड़ी सफलता भारतीय जनता पार्टी।
बीजेपी का मिशन दो हज़ार तेईस संगठन के स्तर पर ही नहीं, सरकार के स्तर पर भी तेज है। सीएम Shivraj Singh Chouhan एक तरफ विकास कार्यों में तेजी ला रहे हैं, तो दूसरी तरफ सरकारी योजनाओं का फायदा लाभार्थियों तक पहुंचाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं।
और अकेले मध्य प्रदेश में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ दस हजार तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपया किसानों के खाते में डाला जा चुका है। अब जब प्रधानमंत्री छह हजार रुपया साल दे रहे हैं तो मेरे मन में भी यह विचार आया कि शिवराज चौथी बार तू मुख्यमंत्री बना है रे, चार हजार तू भी डाल दे।
वहीं कांग्रेस भी मिशन दो हज़ार तेईस के तहत अभियान की शुरुआत की है।
एक फरवरी से घर घर चलो अभियान का आगाज किया गया है। पंद्रह महीने की सरकार की उपलब्धि बताने में कांग्रेस जुटी है। शिवराज सरकार की कमियां गिनाने के लिए अभियान शुरू किया गया है। अभियान की शुरुआत किए बारह दिन बीत गए हैं, लेकिन अभियान को लेकर कांग्रेस कार्यकर्ताओं में तो दूर, प्रदेश कांग्रेस के दिग्गजों में भी कोई जोश नहीं दिख रहा है। पार्टी के नेता अभियान से ही दूरी नहीं बनाए हुए हैं, बल्कि सोशल मीडिया पर भी अभियान से दूरी बनाकर रखी है। लेकिन कांग्रेस इसे देश में हो रहे पांच विधानसभा चुनावों को वजह बता रही है। कांग्रेस भले ही अभियान की धीमी रफ्तार के लिए पांच राज्यों में हो रहे विधानसभा चुनाव का तर्क दे रही है, लेकिन राजनीति की जानकारी से पार्टी की गुटबाजी बताने से गुरेज नहीं कर रहे हैं। सियासी जानकारों का कहना है कि प्रदेश में कमलनाथ की सरकार को गुटबाजी की वजह से सत्ता गंवानी पड़ी, लेकिन पार्टी ने इससे कोई सबक नहीं लिया। Team news state.
तो एक तरफ कांग्रेस ऑल is well कह रही है कि हमारे संगठन में सब कुछ बढ़िया चल रहा है, हम अपनी स्पीड के साथ, अपनी गति के साथ अपने संगठन को मजबूत करने और दो हज़ार तेईस की तैयारी करने में जुटे हुए हैं, तो दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस पर निशाना साध रही है और अपने स्तर पर अपनी पार्टी को मजबूत करने में जुटी हुई है। और तीसरी तरफ राजनीतिक पंडित अलग अलग प्रतिक्रियाएं देते हुए नजर आ रहे हैं और विश्लेषणात्मक उनकी प्रतिक्रियाएं हैं और वो बता रहे हैं कि दोनों राजनीतिक दल किस स्तर पर दो हज़ार तेईस की तैयारी कर रहे हैं। इसी को और विस्तार से समझते हैं। वरिष्ठ पत्रकार दिनेश गुप्ता जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका। सनवर पटेल जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बीजेपी का पक्ष रखेंगे। सनवर जी आपका स्वागत है। और रवि वर्मा जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, कांग्रेस नेता हैं। रवि जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। शुरुआत रवि जी आप ही से करते हैं। क्या वाकई में कांग्रेस पार्टी में सब कुछ बढ़िया चल रहा है? और अगर चल रहा है तब फिर कांग्रेस के इस बड़े अभियान घर चलो घर घर चलो अभियान में दिग्गज नेताओं की नदारदगी क्यों नजर आ रही है? क्यों दिलचस्पी आम कार्यकर्ताओं की भी दिखाई नहीं देती?
दीपेश जी, ये कहना पूर्णतः असत्य होगा कि बड़े नेताओं की जो दूरी उन्होंने बना रखी है, जबकि ऐसा नहीं है।
हम्म
आप मध्य प्रदेश में देखेंगे, घर चलो घर चलो अभियान के तहत अजय सिंह जी हों, सज्जन वर्मा जी हों, पी सी शर्मा जी हों, तमाम हमारे जो वरिष्ठ नेता हैं, पूर्व मंत्री हैं, हर जिले में जिला अध्यक्ष के नेतृत्व में ये कार्यक्रम आयोजित हो रहा है।
हम्म
और जो हमारी कांग्रेस की उपलब्धियां हैं पंद्रह माह की और हमारी यू पी ए शासनकाल की, उन तमाम नीतियों को जो है हम घर घर तक पहुंचाने का कार्य कर रहे हैं, क्योंकि हमने पंद्रह साल पंद्रह माह की सरकार में वो तमाम कार्य करने का कार्य किया था जो पंद्रह साल की Shivraj Singh Chouhan जी की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी जी की सात वर्ष की सरकार नहीं कर पाई थी।
हम्म
जो कार्य हमने किए हैं वे जन जन तक पहुंचाने का कार्य कर, कर रहे हैं। माननीय कमलनाथ जी भी जनहित के मुद्दों को लेकर ग्वालियर की बात हो, सागर की बात हो, लगातार दौरा कर रहे हैं, जिससे भारतीय जनता पार्टी में एक झटपटाहट है, क्योंकि बूथ विस्तारक के नाम पर भारतीय जनता पार्टी बताए उन्होंने सौ सौ घंटे बिताने की बात कही थी, किस नेता ने सौ घंटे बिताए?
हम्म
अरे सौ घंटे बिताए तो छोड़िए, दस घंटे भी नहीं बिताए होंगे, जिससे झटपटाई भारतीय जनता पार्टी के नेता अनर्गल बयान दे रहे हैं और कांग्रेस को कमजोर बताने का कार्य कर रहे हैं, लेकिन उनके कमजोर होने की जो बातें हैं वो भ्रामक हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल, चलिए मैं लौटता हूं आपके पास, एक और सवाल लेना था लेकिन वापस लौटता हूं। सनवर पटेल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सनवर जी, आप एक तरफ कांग्रेस पार्टी पर निशाना साध रखेंगे, उन्होंने आपके ही बूथ विस्तारक अभियान पर ही निशाना साध दिया है। क्या आपको लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी जिस स्पीड के साथ काम कर रही है, दो हज़ार तेईस की तैयारियों में जिस तरह से जुटी हुई है, कहीं संकट की स्थितियां हैं, यही वजह है कि पार्टी को और मजबूत करना होगा?
नहीं नहीं दीपेश जी, देखिए दो हज़ार तेईस का अपना महत्व है, दो हज़ार चौबीस का अपना महत्व है।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी चौबीस घंटे तीन सौ पैंसठ दिन सक्रिय भूमिका में होती है, सक्रिय मोड में होती है, और सक्रिय भूमिका में होने के कारण से ही आमतौर पर हमारे कांग्रेस के मित्र लोग ये कहते हैं कि भाई ये तो बैठक कर रहे हैं, अरे भाई ये कार्यक्रम कर रहे हैं, अरे इनका कार्यक्रम फेल है।
हम्म हम्म
देखिए ये भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यक्रम होते हैं ये नीचे तक पहुंचने के कार्यक्रम होते हैं। देखिए बीस जनवरी से जो कार्यक्रम हमने शुरू किया वो पैंसठ हजार बूथों तक जाने का काम किया।
हम्म
बीस हजार कार्यकर्ता ऑन रिकॉर्ड हमारे बूथ विस्तार के रूप में निकले।
हम्म
ये भारतीय जनता पार्टी। अब चुनाव का अपना महत्व है, दो हज़ार तेईस का अपना महत्व है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि सिर्फ चुनाव का ही महत्व है। समाज क्षेत्र में जब हम काम करते हैं, राजनीतिक क्षेत्र में जब हम काम करते हैं, तो हमारे कुछ उद्देश्य होते हैं। कैसे अगर हम सरकार में हैं तो गांव, गरीब, किसान का कैसे उत्थान हो, जो पिछड़ गए उनको कैसे आगे लाया जाए, इस काम के लिए भारतीय जनता पार्टी अपना सर्वोच्च निछावर करती है।
हम्म
और आज उसी का परिणाम है कि जो आपने विषय रखा है, मेरे ख्याल में आप जब प्रश्न करेंगे तब उसका जवाब दूंगा, या आप कहें तो मैं आज की जो राशि आवंटित हुई है उसका अभी जवाब दे, दे देता हूं दीपेश जी।
हम्म हम्म
तो देखिए उसी कड़ी में भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से मध्य प्रदेश में सत्रह सालों से रही, तब से किसानों के क्षेत्र में किसानों के जीवन स्तर को उठाने के लिए लगातार भारतीय जनता पार्टी ने काम किया।
हम्म हम्म जी।
देखिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो कृषि का रकबा है वो कृषि का रकबा आज की तारीख में ढाई करोड़ हेक्टेयर मध्य प्रदेश में हो चुका है।
हम्म हम्म
मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो सिंचित कृषि का रकबा है वो छह गुना बढ़कर सत्रह सालों में छह गुना बढ़कर बयालीस लाख हेक्टेयर हो चुका है।
हम्म हम्म हम्म
मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो तीसरी फसल होती है, दो फसल के बाद उसका रकबा चार लाख हेक्टेयर तक पहुंच गया है।
हम्म हम्म हम्म
कुल मिलाकर जो हमारा सकल उत्पादन है कृषि क्षेत्र में वो छह करोड़ मैट्रिक टन को क्रॉस कर गया है।
जी जी नहीं, कुल मिलाकर यह माना जाए कि हर स्तर पर भारतीय जनता पार्टी एक्टिव नजर आ रही है, चाहे सौगात देने की बात हो या संगठनात्मक स्तर पर अपने आप को मजबूत करने की बात हो।
बात यही नहीं रुकती है, पंजाब को पीछे निश्चित रूप से
मैं दिनेश गुप्ता सर से कमेंट लूंगा, इससे पहले रवि वर्मा जी एक का सवाल आपसे ले लेता हूं, और वो सवाल यह है कि जो गुटबाजी का जिक्र हो रहा है, पार्टी के अंदर जिस कलह की चर्चा हो रही है, कहीं ऐसी स्थिति तो नहीं है यही वजह है कि कमलनाथ जी अलग थलग नजर आ रहे हो, कोई बड़ा नेता उनके साथ दिखाई नहीं दे रहा हो, इस बड़े अभियान के दौरान भी कोई बड़ा आयोजन होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा हो, पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह अगर कार्यक्रम करते हैं उसकी जानकारी कमलनाथ जी तक को नहीं होती है, जिसकी चर्चा चहु और है, या फिर अरुण यादव का जिक्र कर लिया जाए, सुरेश पचौरी का जिक्र कर लिया जाए, और तमाम कांग्रेस के बड़े दिग्गज नेता जो कहीं ना कहीं नजर नहीं आ रहे हैं, तो क्या इसकी कोई खास वजह तो नहीं?
एन पी प्रजापति जी का जिक्र कर लिया जाए,
पार्टी में सब कुछ ठीक है रवि जी?
दीपेश जी, भारतीय जनता पार्टी में जो इस तरह की असंतुष्टि का माहौल है, आपने देखा होगा कि के पी यादव जी राजधानी में शिवराज जी बी डी शर्मा जी को, जो दो सौ किलोमीटर की दूरी पर उनका भारतीय जनता पार्टी का कार्यालय है, उनसे बिना मिले उनको पत्र ना लिखकर दिल्ली सात सौ किलोमीटर दूर बैठे नड्डा जी को पत्र लिखते हैं। इसे कम्युनिकेशन गैप कहते हैं, इसे असंतुष्ट का माहौल कहते हैं, इसे फुटबॉल कहते हैं, इसे असंतोष कहते हैं।
हम्म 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 हम्म
असंतोष तो भारतीय जनता पार्टी में पनपा हुआ है, जो सिंधिया जी के दबाव में लगातार काम कर रही है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक चोरी के रास्ते से बनी हुई सरकार है, जो सिंधिया जी की देवड़ी पे आज गिरवी रखी हुई है।
हम्म हम्म
इस तरीके का माहौल तो आज भारतीय जनता पार्टी में है, लेकिन माननीय कमलनाथ जी के नेतृत्व में उनके दिशा निर्देश पर सज्जन वर्मा जी हों, अजय सिंह राहुल भैया हों, पी सी शर्मा जी हों, हमारे तमाम पूर्व मंत्री हैं जो घर चलो घर चलो अभियान के तहत जो है आज जन जन तक अपने कार्यों को पहुंचा रहे हैं।
हम्म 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 नहीं, सुरेश पचौरी जी कहां पर हैं? अरुण यादव
<laughs>
हमारे
साहब कहां पर हैं?
एन पी प्रजापति जी कहाँ हैं, अरुण
नेता पूरी दृढ़ता से कार्य कर रहे हैं।
मुकेश नायक साहब
यादव जी कहाँ
आप
कहां पर हैं?
हैं,
ऐसे समय में ऐसे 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 सनब्बर जी सनब्बर जी सौ घंटे बिताने की बात की थी, किस नेता ने दस घंटे समय बिताया बूथ पर, बता दीजिए।
सत्यव्रत चतुर्वेदी जी कहां पर हैं? ऐसे तमाम जो दिग्गज कांग्रेस के नेता हैं वो दिखाई नहीं दे रहे हैं। रवि जी, ये बड़ा सवाल है।
हर नेता ने हर नेता ने रवि वर्मा जी, हर नेता
बी डी शर्मा जी की हताशा और निराशा को देखा जा सकता है, वे
ठीक
ने, बी डी शर्मा जी ने
केवल आज मजाक का पर्याय बन चुके हैं।
ठीक ठीक
सौ की जगह दो सौ घंटे बिताए।
अरे दस घंटे किस नेता ने बिताए आप बता दीजिए ना।
अरे चौबीस घंटे काम करने वाली पार्टी है ये।
सनब्बर जी, दस घंटे किस नेता ने बिताए हैं बूथ पर, बता दीजिए ना।
हमारे नेता चौबीस घंटे तीन सौ पैंसठ दिन काम करते हैं। रवि जी आप कहाँ लगे हैं?
सौ घंटे की बातें हुई थी सनब्बर जी।
आप बताइए कमलनाथ जी कहाँ हैं? कोरोना काल से लगाकर घर घर चलो में क्या कर रहे हैं आप?
अरे साहब, सौ घंटे बिताने की बात हुई थी, दस घंटे भी कोई नेता नहीं दिखा।
आपके नेताओं को घर पहुंचाने का
ठीक ठीक है, मैं मैं लौट रहा हूं
केवल मजाक का
काम कर रहे हैं।
आप
पर्याय बन चुकी है
अरे शरद सिंह
दोनों के पास। दिनेश सर
भारतीय जनता पार्टी।
दरबार जी
से कमेंट ले लेते हैं।
इवेंट
को आपने घर
दिनेश सर, एक
के लिए,
भेज दिया,
महत्वपूर्ण सवाल
इवेंट के नाम पर
कोरोना का
यहां पर यह खड़ा होता है, क्या कांग्रेस और कमलनाथ के लिए बीजेपी की दूरदर्शिता या फिर संगठनात्मक प्रबंधन एक बड़ी चुनौती नजर आता है?
केवल जो है जनता।
क्योंकि अभी जिस तरह की परिस्थितियां निर्मित को रखी है, कांग्रेस कोशिश जरूर कर रही है कि तमाम तरह के अब कार्यक्रम आयोजित कर लिए जाएं, तमाम तरह के आयोजनों के जरिए पार्टी के कार्यकर्ताओं को एक बार फिर रिचार्ज कर लिया जाए, लेकिन वो रिचार्ज नजर नहीं आ रहा है। तो क्या ये एक बड़ी चुनौती है? एक तरफ भारतीय जनता पार्टी दो हज़ार तेईस के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाती हुई दिखाई दे रही है, एक्टिविटी बहुत तेज हो रही है, प्रदेश अध्यक्ष से लेकर मुख्यमंत्री तक अब बूथ स्तर पर पन्ना प्रमुखों से मुलाकात कर रहे हैं, और वहीं कांग्रेस के दिग्गज नेताओं की नदारदगी नजर आती है। कमलनाथ कहीं अलग थलग तो नहीं पड़ गए?
दीपेश जी, एक बार दो हज़ार अठारह का इलेक्शन रिकॉल करिए तो आपको सारी चीजें कांग्रेस की के जवाब जो है उसी में समाहित हैं।
जी
कमलनाथ हमेशा ये कहते रहे हैं कि उनका मुकाबला भारतीय जनता पार्टी के संगठन से है, संघ के संगठन से है। उन्होंने कभी इसको डिनाई नहीं किया। आप देखिए कि जब वो दो हज़ार अठारह में चुनाव से कुछ महीने पहले ही प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष बने थे, तब वो मध्य प्रदेश में कोई मुख्यमंत्री के चेहरे के तौर पर नहीं थे। एक ये मानते थे कि कांग्रेस पार्टी ने उनको भेजा है और सिंधिया चेहरा होंगे। तो जो कांग्रेस पार्टी के पास एक जो प्लस था वो पिछले चुनाव में कहीं ना कहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया था। और जो आप देख रहे हैं कि जिस तरह से बंटवारा किया था कांग्रेस पार्टी ने, राष्ट्रीय स्तर से ये तय हुआ था किसको क्या जवाबदारी। अभी चुनाव को डेढ़ साल है और कांग्रेस पार्टी सामान्यतः जो है इस तरह की राजनीतिक गतिविधियां कम करती है, चाहे वो घर चलो अभियान के नाम से हो या किसी भी नाम से हो। आप देखिए कि दो हज़ार तेरह से अठारह का जो पीरियड था जिसमें श्री अरुण यादव पार्टी के अध्यक्ष थे, तो उनको लेकर भी इसी तरह की बातें होती थी। कहीं ना कहीं वो भी जो है एक जो है नेताओं के बीच उनका समन्वय नहीं था। वो हमेशा अलग थलग माने जाते थे कि उनको जो है पार्टी के दूसरे दिग्गज नेता समर्थन नहीं कर रहे हैं। और हमने देखा कि आज भी जब खंडवा के लोकसभा उपचुनाव तक जब हम देखते ना, तो अरुण यादव कहीं ना कहीं हाशिए पे दिखाई देते, उनका टिकट नहीं मिलता, तो एक टीस होती है। वो टीस तो कहीं ना कहीं लीडरशिप को लेके है। मध्य प्रदेश कांग्रेस में समस्या ये है कि पिछले चार दशक से भी ज्यादा से एक ही तरह की लीडरशिप चली आ रही है, वही दिग्विजय सिंह, वही कमलनाथ, वही अजय सिंह, तो लीडरशिप का कोई चेंज नहीं है। तो जो नया वर्कर है उनके साथ कनेक्ट नहीं कर पा रहा है। आप देखिए कि अभी यूथ कांग्रेस और एन एस यू आई की जिस तरह की गतिविधियां पहले हुआ करती थी उस तरह की नहीं है। तो निश्चित तौर पर जो कमलनाथ के लिए जो सबसे बड़ी चुनौती होती है वो जो खुद स्वीकार करते वो होता है भारतीय जनता पार्टी का संगठन। ले, लेकिन जब वो संगठन का से उनको मुकाबला करना होगा तो पार्टी में अपने पार्टी के अंदर एकता लानी होगी। जैसे दो हज़ार अठारह में बंटवारा किया था, यदि वो नहीं करेंगे तो फिर जरूरी नहीं है कि वो जो जिस तरह से एट्रोसिटी एक्ट को लेकर ग्वालियर चंबल में जो बवाल हुआ था या मंदसौर में जो गोलीकांड हुआ था, इस तरह की घटनाएं फिर से हों और कांग्रेस की लॉटरी खुल जाए।
जी जी नहीं, संगठन, भारतीय जनता पार्टी का संगठन तो एक चुनौती है ही। मैं एक और कमेंट आपसे चाहूंगा, उसके बाद मैं आप राजनीतिक प्रतिक्रिया लूंगा। सवाल यह है कि क्या पार्टी में परिवर्तन का इंतजार कर रखे कि जो दिग्गज नेता हैं, जो कार्यकर्ता हैं, जो वर्कर हैं, उनका मौन और उनकी निष्क्रियता भी कांग्रेस के लिए एक बड़ी चुनौती है?
देखिए, जो दोनों पार्टियों का एक काम करने का तरीका है। अब आप कभी भी किसी भी दौर में देखिए, कांग्रेस पार्टी का जो वर्कर है वो, वो कांग्रेस जो है नेता आधारित पार्टी है, जिसको चुनाव लड़ना होता है वो अपना बूथ प्रबंधन खुद करता है।
हम्म हम्म
उनके पास कोई कार्यकर्ता जो है किसी दूसरे समर्थक नहीं देते उनको कि कार्यकर्ता है।
हम्म
तो इसलिए जो भी वहां तैयारी होती है, जो भी गतिविधि दिखती है, टिकट के बाद ही दिखाई देती है।
हम्म
उससे पहले जो कार्यकर्ता है वो अपना ग्राउंड वर्क अपने हिसाब से करता रहता है और एक्टिव पार्टिसिपेशन कांग्रेस में उसके कार्यकर्ता का बहुत ही कम कभी नजर आया हो तो आया हो, अन्यथा जो है कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता ऐसा ही है जो चुनाव का इंतजार करता है।
हम्म जी जी आ, साथ में रखें रवि जी, एक महत्वपूर्ण सवाल यही जो मैं दिनेश सर से भी आ, आ, समझने की कोशिश कर रहा था, सवाल यही है सर कि क्या वाकई में, क्योंकि लंबे समय से इस तरह की पॉलिटिक्स में चर्चा चल रही है कि पदों के परिवर्तन को लेकर इंतजार पार्टी के कई नेता कर रहे हैं, यही तो एक वजह नहीं निष्क्रियता की कि आ, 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 वो हो जाए उसके बाद अपनी सक्रियता दिखाई जाए? रवि जी।
दीपेश जी, सक्रियता और निष्क्रियता का सवाल ऐसे समय पर किया जा रहा है जब पांच माह के अंदर साढ़े छह हजार से अधिक कार्यकर्ताओं पर जनहित के मुद्दों को लेकर उठाने पर दर्ज हुए हैं, तब ऐसे समय पर यह सवाल उठाया जा रहा है, क्योंकि कार्यकर्ता जो है कमलनाथ जी के नेतृत्व में लगातार जनहित के मुद्दे उठा रहा है, संघर्ष कर रहा है, उनके मुद्दों की लड़ाई लड़ रहा है।
हम्म
हमारे कांग्रेस का कार्यकर्ता पूरी सक्रियता के साथ, तन्मयता के साथ, दृढ़ता के साथ लगातार जनमानस के मुद्दों को उठा रहा है और संघर्ष की लड़ाई लड़ रहा है और लड़ते रहेगा। कमलनाथ जी के नेतृत्व में तुमने जो हमने तमाम कार्य किए थे उन कार्यों को जनता तक ले जाने का कार्य कर रहा है।
हम्म
पूरी कांग्रेस पार्टी एकजुटता के साथ है। अगर कहीं भ्रम की स्थिति है, कहीं सही फुटबल है, तो वो भारतीय जनता पार्टी में है, क्योंकि शराब की नीति को
हम्म हम्म
सपने देखते रहिए,
लेकर उमा जी कुछ कहती हैं और
हम्म हम्म आ रहा हूं
सपने देखते रहिए रवि
निर्णय कुछ और
सनवर जी, आ रहा हूं।
जी।
होते हैं। घर घर शराब परोसने के कार्य होते हैं।
हम्म हम्म
कांग्रेस का कार्यकर्ता ऐसी गलत और दोगली नीतियों का भी लगातार पुरजोर विरोध कर रहा है।
अच्छा, प्लान क्या है रवि जी, प्लान क्या है दो हज़ार तेईस के लिए? घर चलो घर घर चलो अभियान के बाद क्या प्लान है पार्टी का?
सनव्वर जी, एक बूथ एक बूथ पांच यूथ, एक एक बूथ दीपेश जी दीपेश जी
कहीं नहीं है,
हम्म
इसके साथ ही एक बूथ एक बूथ पांच यूथ का कार्यक्रम लगातार चल रहा है।
कहीं नहीं है।
हम्म
बूथ पर भी हमारे कार्यकर्ता पूरी तन्मयता के साथ टीम बनाने का कार्य कर रहे हैं, जिसका खाका कांग्रेस पार्टी ने तैयार किया है।
हम्म
एक बूथ पांच यूथ और जना लगातार जो जनता के मुद्दे हैं उनको लेकर भी संघर्ष कर रहे हैं।
तो कहीं ऐसा तो नहीं लग रहा रवि जी आपको कि हम बीजेपी से थोड़ा पीछे हो गए हैं, क्योंकि आपने घर चलो घर घर चलो अभियान की जो डेडलाइन थी उसको आगे बढ़ा दिया, सुन तो लीजिए सर, उसको भी आगे बढ़ा दिया।
नहीं, ऐसे कहीं
अब आप उसके बाद पंद्रह तारीख के बाद आप एक बूथ और पांच यूथ का नारा लेकर आ रखे हैं।
जी जी जी
उससे पहले भारतीय जनता पार्टी अपने तीन आयोजन कर चुकी है और अब पन्ना के बाद और वो तमाम तरह के काम चल रहे हैं। अभी जो संपर्क कर रखे हैं वो समर्पण निधि के जरिए।
नहीं, ये सवाल ये सवाल भारतीय जनता पार्टी से भी पूछना चाहिए दीपेश जी कि सौ घंटे बिताने की बात हुई थी।
नहीं नहीं मैं इसलिए पूछ रहा हूं रवि जी, मैं नहीं मैं इसलिए पूछ रहा हूं।
ऐसे तमाम जो इवेंट जो भी है, जो भारतीय जनता पार्टी, उनके तमाम इवेंटों की हवा खसक चुकी है, जनता उनके झांसे में नहीं आ रही है।
हम्म अच्छा
चर्चा आज महंगाई पर होनी चाहिए, लेकिन महंगाई पर नहीं हो रही है।
सनवर जी, हम्म नहीं तो यही तो मेरा सवाल है ना सर कि विपक्ष किस तरह से इस मसले को उठाने वाला है। क्या विपक्ष इसके लिए तैयार है कि महंगाई के मसले को किस तरह से जनता के बीच ले जाया जाए?
विपक्ष इस मुद्दे को लगातार उठा रहा है ना, महंगाई के मुद्दे को उठा रहा है, बढ़े हुए डीजल के दामों को लेकर उठा रहा है, महंगाई की
दीपेश जी,
एक प्रदर्शन गिना दीजिए सर पिछले एक महीने के अंदर हुआ हो तो, एक
जो जो हमारी गृहिणियां हैं उनकी रसोई पर जो डाका डाल रही है
मैं मैं
प्रदर्शन गिना
सरकार, उन
मैं मैं मैं
दीजिए जो
तमाम मुद्दों को लेकर।
गिनाता हूं, मैं गिना देता हूं, मैं इनका प्रदर्शन मैं गिनाता हूं दीपेश जी।
पिछले एक महीने में कांग्रेस ने किया हो।
देखिए, जो महंगाई का जो
अरे गिना देते हैं दीपेश जी, दीपेश जी गिना देता हूं मैं। राजधानी भोपाल में हुआ है प्रदर्शन, महंगाई को लेकर महिला कांग्रेस ने किया है, हमारे जिला अध्यक्ष ने किया है, सागर में किया है, ग्वालियर में किया है, तमाम जगह हमारे प्रदर्शन हुए, जिसको लेकर सरकार ने एक एक, एक कटुता की नीति के साथ, एक बेमनस्ता के साथ जबरन
हम्म हम्म
कहीं नहीं, जंगल में मोर नाचा
प्रकरण भी दर्ज करने के कार्य किए
ठीक
किसी ने नहीं देखा।
हैं।
ठीक ठीक है
इन पांच माह के अंदर साढ़े
देखिए मैं बता दूं दीपेश
सनवर जी,
छह हजार कार्यकर्ताओं पर
जी,
सनवर जी एक बड़ा
प्रकरण
दीपेश जी मुझे
सवाल
दर्ज हुए हैं।
मौका दीजिए,
सनवर जी, दीपेश जी, साढ़े
यहां पर यह है, बड़ा सवाल यह, ठीक है रवि
दीपेश जी मुझे मौका
छह हजार
जी,
दीजिए,
कार्यकर्ताओं पर एफ I R दर्ज करने का कार्य किया है।
ठीक नहीं ठीक है, ये ये इस तरह की राजनीति नहीं होनी चाहिए, आ, मैं इसके लिए आपके साथ हूं। सनवर जी एक महत्वपूर्ण सवाल यह है कि जिस तरह से कांग्रेस अपने संगठन स्तर पर काम कर रही है और भारतीय जनता पार्टी अपने संगठन स्तर पर काम कर रही है, दो हज़ार तेईस में अभी फिलहाल वक्त है, लेकिन इस स्पीड के साथ भारतीय जनता पार्टी का काम करना क्या इस बात की तरफ इशारा करता है कि दो हज़ार अठारह के परिणामों से पार्टी थोड़ी सी चिंतित है?
दीपेश जी मैं पूरे मेरा मेरा पूरा जवाब सुनिएगा।
जी जी
देखिए, जो दो हज़ार अठारह के जो चुनाव हुए उसमें मतों की संख्या आप देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी को ज्यादा मत मिले, लेकिन राजनीतिक क्षेत्र में जब चुनाव होते हैं तो सीटों की संख्या सीटों की संख्या सीटों की संख्या देखी जाती है और एक या दो चार सीटों से जब कांग्रेस आगे रही, भारतीय जनता पार्टी ने राजनीतिक मूल्यों का पालन करते हुए कांग्रेस के लिए कहा कि हम सरकार नहीं बना रहे, आप सरकार बनाइए।
हम्म सर डिफरेंस मात्र एक परसेंट का था, ज्यादा नहीं था।
जब चौदह माह तक कांग्रेस ने त्राहिमाम मचा दिया तो मध्य प्रदेश की जनता जब परेशान हो गई और इनके नेता जब परेशान हो गए और अट्ठाईस लोगों ने इस्तीफे दिए और दोबारा चुनाव में सामना करने आए, तो मध्य प्रदेश की जनता ने अट्ठाईस में से उन्नीस सीटें भारतीय जनता पार्टी को दी। तो ये दो हज़ार अठारह के बाद उपचुनाव हुए। हमारे विद्वान मित्र ने कहा, रवि जी ने, कि महंगाई मुद्दा, इन्होंने महंगाई को मुद्दा बनाया पिछले चार जो हमारे चुनाव हुए, तीन विधानसभा और एक लोकसभा में। जनता ने इनको सबक सिखा दिया। जनता ने यह माना, हमारे नेताओं पर भरोसा किया, मध्य प्रदेश की सरकार पर भरोसा किया और ये माना कि इनके द्वारा जो बनाया गया मुद्दा है वो झूठा है, वो अल्पकालीन है। मध्य प्रदेश की सरकार की नीयत साफ है और उन्होंने मध्य प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद देने का काम किया। अब कांग्रेस के, के बारे में आपने मुझसे प्रश्न नहीं पूछा था, वो लगातार भारतीय जनता पार्टी के बारे में बात कर रहे हैं।
ठीक। हम्म हम्म
मैं कांग्रेस के बारे में बताना चाहता हूं, जो हमारे वरिष्ठ पत्रकार सम्माननीय दिनेश गुप्ता जी हैं, बहुत ही संजीदगी के साथ अपनी बात रखते हैं।
जी जी। हम्म
अभी आज ही एक और चैनल पर मैं मुझे सौभाग्य मिला था उनके साथ बैठने का, तो मैं उनकी बातों से सौ परसेंट सहमति देता हूं। ये कांग्रेस में और भारतीय जनता पार्टी में जमीन आसमान का अंतर है।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता आधारित पार्टी है और कांग्रेस नेता आधारित पार्टी है।
हम्म हम्म
वहां नेता है तो पार्टी है, वहां चुनाव आएंगे तो नेता सक्रिय होंगे।
हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी चौबीस घंटे तीन सौ पैंसठ दिन सक्रिय मोड में रहती है और वहां पर जो नेता आधारित पार्टी होने के कारण से एक परिवार का नेतृत्व चलता है, चाहे देश में हो तो गांधी परिवार और मध्य प्रदेश में हो तो कमलनाथ जी, खंड खंड में बटी कांग्रेस, टुकड़ा टुकड़ों में बटी कांग्रेस।
हम्म जी ठीक ठीक, बिल्कुल। और यही यही वजह है कि इसका खामियाजा कहीं ना कहीं कांग्रेस को भुगतना पड़ता है। मैं मैं लौटूंगा अगर अगर वक्त रहा तो। दिनेश सर, बहुत संक्षेप में एक संक्षिप्त कमेंट आपका चाहूंगा कि दोनों राजनीतिक दलों को किस लिहाज से और आगे बढ़ना होगा दो हज़ार तेईस को देखते हुए।
देखिए दीपेश जी, भारतीय जनता पार्टी ने अपने वोटों का टारगेट फिक्स किया हुआ, तो उनकी चुनौती ज्यादा है, क्योंकि ज्यादा वोट मिलने के बाद भी वो सरकार नहीं बना पाए, तो उनका वो ज्यादा सतर्क निश्चित तौर पर होंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो कांग्रेस जो है, जिस तरह की वो पार्टी है और यहाँ दो दलीय व्यवस्था है, उसमें यदि कोई भी ध्रुवीकरण होता है तो निश्चित तौर पर या तो भारतीय जनता पार्टी को फायदा होता है या कांग्रेस को होता है।
हम्म हम्म बिल्कुल
जैसा हमने दो हज़ार तेरह में देखा था कि कांग्रेस की सीटें एकदम नीचे आ गई थी और दो हज़ार अठारह में भी कांग्रेस अपनी गुटबाजी के कारण सत्ता नहीं पा पाई थी।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
तो जो मैंने आप पहले भी जैसे कहा कि ये जो पुराना दो हज़ार अठारह में जिस तरह की पार्टी ने रणनीति बनाई थी कि दिग्विजय सिंह को कार्य कहीं ना कहीं यह उतरना होगा।
बिल्कुल उसी एकजुटता के साथ कहीं ना कहीं एक बार फिर मैदान में उतरना होगा, तब जाकर एक बड़ी सफलता कांग्रेस पार्टी को हासिल हो सकती है। समय का चूंकि अभाव है, बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए। इसी के साथ हमारी इस खास पेशकश में आज फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।